And welcome back to my YouTube ZoOlOGIST BAKHTAWar. जैसे कि हमने जो है सेकंड चैप्टर स्टार्ट किया था Biological Molecules, वो हमारा अब एंड पर आ गया है। लिपिड्स पढ़ लिए हमने, कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ लिए, प्रोटीन पढ़ लिए, लिपिड्स हमारे कंप्लीट हो गए। और अब हम चलते हैं NUCLEIC ACID की जानिब, जो हमारा अब नेक्स्ट जो है वो टॉपिक है। NUCLEIC ACID तो जनरली सबको पता है कि क्या है या इसमें क्या-क्या टाइप्स आ जाते हैं, इनका, इनका स्ट्रक्चर। तो आज हम इन सब चीज़ों को डिफ़ाइन करते हैं। सबसे पहले तो हम इनकी डेफिनेशन देखते हैं, इंट्रोडक्शन में देखते हैं कि क्या मतलब हमें मिलता है। Nucleic acid are macromolecules means polymers. Macromolecules का तो हमने काफ़ी बार जिक्र कर दी, कर लिया है, पीछे भी हमने काफ़ी क्लासेस में मैक्रोमोलिक्यूल्स का जिक्र किया है। मैक्रोमोलिक्यूल्स मतलब जो मोनोमर से मिलकर बने हों, सही है। Made up of smaller units monomers called nucleotides. Means small जो न्यूक्लियोटाइड्स है ना, न्यूक्लियोटाइड्स मिलकर उन सबने NUCLEIC ACID बनाया है। इनकी डेफिनेशन सिंपल ऐसे ही होगी कि छोटे छोटे मोनोमर्स मीन्स छोटे छोटे न्यूक्लियोटाइड्स ने मिलकर NUCLEIC ACID बनाया है। अब देखें types of nucleic acid, generally सबको, ये तो सबको पता होता है। There are two types of nucleic acid, DNA और आरएनए। डीएनए, डीएनए का full form deoxyribonucleic acid, ribonucleic acid RNA का फुल फॉर्म। जैसे कि डीएनए और आरएनए के डिफरेंस जो हैं हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास जो है उसका ही होगा। और जैसे कि आपको पता है मैंने डिफरेंस डीएनए और आरएनए के डिफरेंट के ऊपर एक, एक और लेक्चर बनाया हुआ है अपने चैनल पर। अगर आपको वो पढ़ने हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके वहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियोस में। ठीक है। अब आरएनए तो आप सबको पता है सिंगल स्ट्रैंड होता है, डीएनए डबल स्ट्रैंड होता है। मैं कह रही हूँ ना कि ज़्यादा डिफरेंस जो है वो मैंने ऑलरेडी एक उनके ऊपर लेक्चर बना दिया था, पहले ही बनाया था। तो जैसे कि इस पर भी दोबारा बनाऊंगी क्योंकि जाहिर सी बात है ये टॉपिक के साथ चल रहा है। तो ये हमारा बस ऐसे ही समझे NUCLEIC ACID के बाद अब एक और टॉपिक बचा है, उसके बाद हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। ये सिंपल डिफरेंस है उनके, वो आरएनए, आरएनए जो सिंगल स्ट्रैंडर है, DNA double. Three parts of nucleotide, nucleotide मिलके NUCLEIC ACID बनाते हैं। अब न्यूक्लियोटाइड के कितने पार्ट्स हैं, मतलब न्यूक्लियोटाइड के मतलब मेन पार्ट्स जो है ना, मतलब ये तीन, तीन इसके पार्ट्स हैं। इनका स्ट्रक्चर, न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर अब हम बता रहे हैं। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं बीच में है पेंटोज शुगर, साइड में है नाइट्रोजीनस बेसिस, जो चेंज होता रहता है। आरएनए का अलग है, डीएनए का अलग है, मतलब एक ही डिफरेंस है इनके बीच में। और ये हमारा फास्फेट ग्रुप। अब जो नाइट्रोजनस बेस है ना, वो हमारी फर्स्ट मतलब पेंटोज, पेंटोज हम इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर आप फाइव कॉर्नर देख सकते हैं, इसलिए हम इसे पेंटोज कहते हैं। पेंटोज, पेंटोमी मतलब फाइव। तो पहले पर जो है ना हमारा नाइट्रोजनस बेस, बेस लगता है और जो फाइव पर है ना वहाँ पर हमारा फास्फेट ग्रुप, ग्रुप लगता है। नाइट्रोजनस बेस जो है वो चेंज होता रहता है डीएनए में और आरएनए में, सिर्फ एक ही नंबर वो चेंज है और इनके स्ट्रक्चर में भी चेंजिंग है, वो भी आपको आगे पता चल जाएगा। अकरेंस अब ये होते कहाँ? Nucleic acid are present in all living cells and viruses. Nucleic acid सबके पास होता है, लिविंग सेल के पास, जो भी लिविंग सेल है उसके पास और वायरस के पास, वायरस के पास भी होता है, आरएनए जो होता है उसके पास। अब इसकी हम हिस्ट्री पढ़ेंगे कि भाई न्यूक्लिक एसिड डिस्कवर किसने किया। न्यूक्लिक एसिड डिस्कवर हुआ था 1869 में, when 24 year old Swiss physician Friedrich Miescher isolated a new compound from a nuclei of white blood cell. White blood cell की न्यूक्लियाई से एक जो है साइंटिस्ट ने, फ्रेडरिच ने ये डिस्कवर किया था 1869, जिसे कि ये वाइट ब्लड सेल से था तो इसलिए हम इसे पस सेल भी कहते हैं। सही है। और ये रहा हमारा वो साइंटिस्ट जिसने इतना <laughs> बड़ा काम किया था। उसके बाद चलते हैं, Miescher name, named his discovery as nuclein because he had isolated it from the nuclei of cells. White blood cell के न्यूक्लियाई से ये डिस्कवर किया था, इस वजह से उस साइंटिस्ट ने उसका नाम न्यूक्लिन रख दिया। Today his history is known as nucleic acid due to presence of phosphoric acid. और पहले तो न्यूक्लिन बोलते थे, अब न्यूक्लिक एसिड, एसिड इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें फॉस्फोरिक एसिड है। न्यूक्लियोटाइड में हमें फास्फोरिक एसिड मिलता है, इस वजह से हम इसे न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। अब इतनी बात आपको समझ आ गई, हिस्ट्री भी बता दी मैंने, साइंटिस्ट भी दिखा दिया और टाइप्स भी बता दिए। तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को <laughs> इस खुशी में लाइक कर दे, कमेंट लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जिनको नीड है लेक्चर्स की उनको ये मिलती रहे। सही है। उसके बाद आ, हम आते हैं monomers of nucleic acid. Monomers nucleides हो गया, पीछे मैंने बताया मोनोमर्स न्यूक्लिक एसिड के मोनो, खुद न्यूक्लिक एसिड जो है मैक्रोमोलिक्यूल है, उसके मोनोमर्स न्यूक्लाइड न्यूक्लियोटाइड्स है। अब न्यूक्लियोटाइड्स जो हैं वो उनके थ्री पार्ट्स है, वो हम ज़रा सा पढ़ेंगे, बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे। All nucleic acid are made up of the same building blocks. जो सारे न्यूक्लिक एसिड हैं वो ऐसे ही सेम बने हैं।
मतलब ऐसा नहीं है कि भाई इसमें पेंटोज शुगर है तो दूसरे में पेंटोज शुगर नहीं है, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, सेम वही मैनर है उनका। Chemist chemist call these monomers as nucleotides. These nucleotide made up of three parts. मैंने बता दिया कि थ्री पार्ट्स के बने हुए हैं, pentose sugar, phosphate sugar, nitrogenous base. There are five types of nuclei nucleotides. अब इनके फाइव टाइप्स हैं न्यूक्लाइड्स के। पार्ट्स जो हैं वो थ्री हैं, टाइप्स इनके जो हैं मतलब अकसाम जिसे कहते हैं वो इसके फाइव हैं जो हमें NUCLEIC ACID से मिले हैं। उनके नाम क्या हैं? Uracil, cytosine, thymine, adenine and guanine. ठीक है। A T C G when looking at D N A, adenine nucleotide, thymine nucleotide, cytosine nucleotide, guanine nucleotide, ये जो चार हैं विद जो यूरेसिल है, यहाँ पर एक यूरेसिल जो रह गया वो सिर्फ हमें आरएनए में मिलता है, वो रिप्लेस हो जाता है थायमाइन की जगह पे। A U C G when looking at R N A, उसके पास क्या है, एडीनाइन भी है, साइटोसाइन भी है, गुआनाइन भी है, ओनली ओनली यूरेसिल जो है ना वो थायमाइन से रिप्लेस हो गया। ठीक है, मतलब सिर्फ एक ही डिफरेंस है, उसमें थायमाइन है, इनके पास यूरेसिल है। Nitrogenous bases, there are two kinds of nitrogen containing bases, purines and pyrimidine. Purines are double ring and <laughs> pyrimidine are single ringed bases. Purines जो हैं, अब ये उसके दो जो है नाइट्रोजन नाइट्रोजन जो कंटेंट बेसिस मैंने आपको बताया पीछे कि सिर्फ और सिर्फ जो नाइट्रोजनस बेसिस है उसमें सिर्फ चेंजिंग आती है, उसके हिसाब से इनको जो है रखा गया है। ये देखिए आप, purines and pyrimidine. Purines are double ring, उस प्यूराइन के अंदर जो डबल रिंग होता है पिरामिड के अंदर सिंगल होता है। Purines consist of single membered and a five member nitrogen containing ring fuse together. अब यहाँ देखें ये जो ये प्यूराइन है, एक मिनट, ये आप देख सकते हैं ये प्यूराइन है, वन नो नो नो, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, उस स्टेटमेंट के हिसाब से कि छः रिंग स्ट्रक्चर फ्यूज विद फाइव, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पांच रिंग के साथ वो फ्यूज्ड हैं, कंटेन करता है purines. The purines are adenine guanine.
एडिनाइन गोनाइन जो है प्यूराइन है और उसमें सिक्स मेंबर जो हैं वो फ्यूज्ड है five member nitrogen fuse ring के। अब पैरामिड का सुने हैव ओनली सिक्स मेंबर इसके बाद सिर्फ और सिर्फ सिक्स ही होती है, मतलब सिक्स मेंबर रिंग है, इसके साथ फ्यूज कोई भी नहीं और इसमें बकाया अब एडिनाइन गोनाइन तो इसमें आ गया, तो बाकी जो बचे साइटोसाइन थायमाइन यूरेसिल वो इसमें आ गए, ठीक है। अब there are five nitrogen bases in total, ये देखिए आप, फाउंड इन डीएनए गोनाइन उसमें मिलता है, एडिनाइन दोनों में मिलता है। तो जो थायमाइन है यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये जो थायमाइन है ये ओनली डीएनए में मिलता है और यूरेसिल जो है सिर्फ आरएनए में मिलता है। मतलब थायमाइन आरएनए में नहीं मिलता और यूरेसिल उसमें नहीं मिलता। तो ये ये था आज का हमारा लेक्चर। तो अगर आपको ये अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को don't forget subscribe.